हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आपका magnet brains competition के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं लेकर आया हूं एक और यूनिक सी आपके लिए जानकारी जो कि आपको अवेलेबल होगी magnet brains competition के चैनल पर, जो कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको high quality educational videos available कराता है, वो भी 100% फ्री। तो आप भी अगर निःशुल्क शिक्षा का फायदा लेना चाहते हैं तो join us right now Magnet Brains Competition YouTube channel. तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा जो टॉपिक है वो हमें क्या पढ़ना है, LEI, legal entity identifier. हम लोग कोड्स पढ़ रहे हैं, बैंकिंग की दुनिया में कौन-कौन से कोड्स यूज होते हैं, तो आज हम LEI जो है वो डिस्क्राइब करेंगे, LEI जो है वो पढ़ेंगे, लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर क्या होता है। तो चलिए ऑपरेशन करते हैं भैया LEI का। तो सबसे पहले फुल फॉर्म ही दिमाग में अच्छे से उतार लीजिए, लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर। दूसरा क्वेश्चन, तो पहला क्वेश्चन पहले एक मार्क का आपका ये रहा कि भैया LEI का फुल फॉर्म क्या होता है, तो आप बता देंगे लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि बताइए कितने डिजिट का कोड होता है, तो आपको ये दूसरा क्वेश्चन भी याद हो गया एक और मार्क का, वो ये कि भैया 20 डिजिट का कोड होता है, 20 digit code LEI, legal entity identifier. The legal uh, entity identifier is a 20 digit alpha numeric code. ये एक अल्फा न्यूमेरिक कोड होता है, developed by the International Organization for Standardization. मतलब इसे कौन डेवलप करता है? ISO, International Standardization, International Organization for Standardization. It is a key measure to improve the quality and accuracy of financial data. मतलब ये कि जो फाइनेंशियल डेटा है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं, उसकी क्वालिटी और एक्यूरेसी को मेंटेन करने के लिए जो है ये बेसिकली LEI number मतलब लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर जो है वो बहुत काम का है। ऑथेंटिसिटी चेक करने के लिए जो ट्रांजैक्शन हो रहा है वो सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है, वो सही ऑर्गेनाइजेशन तक पैसा पहुंच रहा है कि नहीं पहुंच रहा है, लेन देन करने वाली जो पार्टीज हैं वो ऑथेंटिक है कि नहीं है। तो इन सब के लिए उन पार्टीज को, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस करने वाली संस्थाओं को एक नंबर जारी होता है जिसे बोलते हैं लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर। क्लियर है कि भैया ये जिसे आप ट्रांजैक्शन कर रहे हो इसके पास ये नंबर है, अगर LEI number है मतलब ये कि वो ऑथेंटिक संस्था है, उससे लेन देन किया जा सकता है LEI के जरिए। दोस्तों लीगल एंटिटी का मतलब होता है कि legal entities are organisations like companies और गवर्नमेंट। मतलब ये जो लीगल एंटिटीज हैं ये कौन-कौन सी हो सकती हैं, या तो ऑर्गेनाइजेशंस हो सकती हैं, संस्थाएं हो सकती है, कंपनीज भी हो सकती है और गवर्नमेंट एंटिटीज भी हो सकती है, that participate in financial transactions, मतलब पैसे का लेन देन कर रही है। अब आप सोचो कि इंटरनेशनल लेवल पर ही आप ये कैसे पता करोगे कि साहब युगांडा में आप जो ट्रांजैक्शन कर रहे हो या आप नामीबिया में जो ट्रांजैक्शन कर रहे हो या आप यूरोप के किसी देश में ट्रांजैक्शन कर रहे हो तो वो सही ऑर्गेनाइजेशन को कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, फ्रॉड से कैसे बचा जाए। तो दुनिया भर में पैसों का लेन देन करने के लिए जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको एक नंबर असाइंड होता है, LEI बोले तो लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर, और जिसे कौन जारी करता है, आईएसओ जारी करता है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स ऑर्गेनाइजेशन बोले तो ये जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन है ये बेसिकली जारी करता है वो नंबर, और जिनके पास ये नंबर होता है इसका मतलब वो संस्थाएं लेन देन करने के लिए सुरक्षित हैं। क्लियर है? मतलब सीधी सीधी बात यह कि आईएसओ ने स्टैंडर्डाइज करके रखा है कि भैया ये इतनी संस्थाएं हैं, इनको हमने LEI number दे के रखा है, तो लेन देन करने से पहले LEI number से उस संस्था की जांच जरूर कर लें। जब आप सिस्टम पर LEI number फीड करेंगे जो एक 20 डिजिट का अल्फा न्यूमेरिक कोड है, इससे पता लग जाएगा कि यह संस्था जी हां लेन देन करने के लिए सुरक्षित है, असाइंड है और ओरिजिनल है और ये फ्रॉड नहीं है। ये आपको याद रखना है। क्लियर है? तो दोस्तों उम्मीद है आपको लीगल आइडेंटिटी आइडेंटिफायर या लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर जो है वो समझ में आया होगा, कैसे हम संस्थाओं की पहचान करें कि जिसे हम पैसे का ट्रांजैक्शन कर रहे हैं as a company, as an organisation या सरकार किसी संस्था के रूप में हम अगर किसी को पैसा भेज रहे हैं तो वो सही संस्था होगी, सही रिसीवर होगा कि नहीं पैसे का, यह पता लगाया जाता है लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर मतलब LEI के द्वारा। तो दोस्तों ये इंफॉर्मेशन आपको कैसी लगी और आप में से कितने लोग हैं जिन्हें पहली बार यह जानकारी मिली, मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। आज के लिए फिलहाल इतना ही, लेकिन याद रखिए हमारे Magnet Brains Competition के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि हम Magnet Brains Competition एकमात्र ऐसा यूट्यूब चैनल है जो आपको ये सभी तरह के क्वालिटी एजुकेशनल वीडियोस 100% फ्री अवेलेबल कराते हैं। तो मिलते रहिए हर वीडियो में। थैंक यू एवरीवन, जय हिंद।